सो हे गाइस कैसे हो आप सब लोग? होप आप सब लोग बढ़िया ही हो गए मैं भी बढ़िया ही हूँ और आ चुका हूँ एकदम लेटेस्ट वीडियो के साथ। सो, इस वीडियो में हम बेसिकली आज से अपन एक न्यू सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं। तो इस सीरीज़ में मतलब अपन वीकली न्यूज़ को अब कवर अप करेंगे। लाइक नेडी न्यूज़ बट थोड़ा सस्ता और मतलब अपने टच टेस्ट के हिसाब से उसको बनाएँगे। तो इसमें अपन बॉलीवुड की न्यूज़ हॉलीवुड की जितनी भी मतलब मेजरली न्यूज़ होती है जो मतलब अपन को कवर कर लेना चाहिए वैसी न्यूज़ और कुछ कुछ अतरंगी न्यूज़ लाइक एनिमे वेनिमे में भी चले जाएँगे कभी कभार बट इस वीक तो नहीं होगा। तो अभी अपन शुरुआत करते हैं। तो सो सबसे पहले अपडेट पे आए तो मार्वल का अपडेट है। तो मार्वल के अपडेट में सबसे पहले एम्पायर मैगजीन की तरफ़ से स्पाइडर ग्वेन का एक न्यू लुक रिलीज़ किया गया है। Spiderman into the Spiderman across the Spider Verse movie के लिए, जो कि दो जून को आने वाली है अगले साल, जिसमें छः एनिमेशन स्टाइल्स होने वाले हैं। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी लुक देख सकते हो आप, उसके ऊपर आपके रिव्यूज़ कमेंट कर सकते हो। उसके अलावा बात करें तो सेकंड न्यूज़ तो ये है M C U Marvel Cinematic Universe से। तो यहाँ से मतलब सारी न्यूज़ मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की आएगी, अगर मार्वल की न्यूज़ है तो। तो येन डिमांगे येन डिमांगे को ब्लेड का डायरेक्शन के लिए हायर कर लिया है मार्वल ने, और जो पिछली स्क्रिप्ट थी उसको स्क्रैप कर दिया गया है। इस बार शायद से आर रेटेड भी कर सकते हैं ये लोग। बाकी अगर येन डिमांगे जो मतलब न्यू डायरेक्टर है तो उनको, उनका अगर वर्क देखे तो उनका अगर वर्क है, कोई इतना बड़ा वर्क नहीं है लाइक कोई एक सेवेंटी वन करके मूवी है वाइट बॉय रिक है, ईस्ट वेस्ट, एग्जिट वेस्ट है, एलन एंड समीर है, इनकम्प्लीट है। और ये मतलब मैंने गूगल पे देखा हुआ है, अगर और भी कुछ हुआ तो फिर मेरे को आइडिया नहीं है। बाकी अगर कोई अगर अच्छी मूवी हो, मैंने क्योंकि इनमें से कोई मूवी देखी नहीं हो, अगर इनमें से कोई अच्छी हो या फिर कोई और लेजिट अच्छी मूवी हो, बड़ी मूवी हो तो हो सकता है कुछ अच्छा हो। बट अभी अपन इसके बारे में कह नहीं सकते। ब्लेड अभी तक तो लटकी हुई है, देखते हैं दो साल, डेढ़ साल बाद, दो साल बाद क्या होता है, दो साल हाँ।
और अब नेक्स्ट न्यूज़ पे बात करें तो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारे थॉर भाई साहब की। थॉर हमारे थॉर के एक्टर जो है वो ब्रेक लेना चाहते हैं क्योंकि उनको अल्जाइमर्स के कुछ सिम्टम्स टाइप के नज़र आए हैं, तो वो एक्टिंग से ब्रेक लेने वाले हैं। उसके अलावा थॉर फाइव फाइव जो है मे बी उनकी लास्ट मूवी हो। उसके अलावा एक और चीज़ है कि वो चाहते हैं कि भैया थॉर के कैरेक्टर का टोन शिफ्ट हो थोड़ा, तो मे बी हमको ये सब कुछ इम्पैक्ट होते हुए दिखे।
बाकी जो होता है आगे देखते हैं क्या होता है, बाकी तो मंजूर खुदा होगा ही।
उसके अलावा मार्वल का पैनल होगा इस वीक होने वाले ब्राज़ील के कॉमिकॉन में, जिसे सी सी एक्स पी कहते हैं, पता नहीं क्या है इसका फुल फॉर्म, कमेंट कर देना, मेरे को नहीं पता। उसमें केविन फाइगी आए, केविन फाइगी आएँगे, अपना बवाल मचाएँगे। उसके अलावा बाद में हमारे क्या नाम है एंटमैन भाई साहब भी ज्वाइन कर लेंगे थोड़ा बहुत। बाकी अगर कैंग का एक न्यू लुक भी आया है, कैंग और कैप्टन मार्वल का लुक, कैप्टन मार्वल के जो तीनों लीड है उन सब का। उसके अलावा आप डीसी पे बढ़े तो फिर भाई साहब डीसी पे हमारे ड्वेन द जॉनसन सर ने, हाँ ड्वेन द जॉनसन सर ने अपनी ब्लैक एडम को बोला है कि भैया ये ए टू थ्री की तरह हो गई है हमारी ब्लैक एडम मूवी। लाइक अगर नेक्स्ट बात करें तो अवतार टू का एक और नया ट्रेलर रिलीज़ हुआ इस वीक। उसके अलावा बात करें तो उसके कुछ पोस्टर्स भी रिलीज़ हुए, कुछ पोस्टर्स नहीं काफ़ी पोस्टर्स, कैरेक्टर पोस्टर्स। उसके अलावा मूवी का रन टाइम बोले तो तीन घंटे बारह मिनट। और अब फटाफट से अपन नेट क्या बोलते हैं नेटफ्लिक्स की तरफ बढ़ते हैं तो नेटफ्लिक्स के कुछ अपडेट्स हैं। तो लास्ट ऑफ अस का जो सीज़न वन है वो पंद्रह जनवरी को आने वाला है। ट्रेलर जो आएगा इसका वो अभी कॉमिक ब्राज़ील कॉमिकॉन में तीन दिसंबर को रिलीज़ हो जाएगा। ये नेटफ्लिक्स का पूरा जो दिसंबर का कैलेंडर है वो भी रिलीज़ हो चुका है। Glass Onion the Knives Out mystery के कुछ पोस्टर्स आए हैं, जिनकी यह है कि एंडोर की जो सीरीज़ आ रही थी स्टार वॉर्स फ्रेंचाइज में, तो वो एंडोर की सीरीज़ पूरी की पूरी ख़त्म हो चुकी है। डिज्नी प्लस पे आप स्ट्रीम कर सकते हो। उसके अलावा अब फटाफट से आगे आगे बढ़ते हैं हम बॉलीवुड की तरफ। तो बॉलीवुड की तरफ से धोखा राउंड दी कॉर्नर करके जो मूवी आई थी वो आ चुकी है हॉटस्टार वो नेटफ्लिक्स पे। उसके अलावा गॉडफादर सलमान भाई की फिल्म आ चुकी है और ये देखने ज़रूर जाइएगा। सीतारामम करके जो हमारी बहुत ही प्यारी लव स्टोरी है वो डिज्नी प्लस पे आ चुकी है हिंदी लैंग्वेज में। तो अगर आपको देखना है, नहीं देखी हो तो देख सकते हो और इसको मैं फुल्ली रिकमेंड करूँगा, बहुत प्यारी मूवी है। नेक्स्ट हम बात करें तनाव की, सोनी लिव पे एक तनाव नाम की सीरीज़ आई है जिसको मैंने अभी देखा नहीं है, आगे कभी देखता हूँ तो फिर मैं उसको कवर कर लूँगा। नेक्स्ट कुछ <coughs> कुछ बॉलीवुड मूवीज़ के ट्रेलर आए हैं। तो गोविंदा नाम मेरा का ट्रेलर आया है और उसके अलावा तीन टीज़र आए हैं जिनमें से एक सबसे बड़ा टीज़र है हनुमान का, और भाई वो बहुत ही प्यारा था। भोला और शहज़ादा का भी टीज़र आया है जो कि जिसमें शहज़ादा का टीज़र ठीक ठाक लगा, बाकी उन उसमें एक सीन था जो कि बहुत ही वियर्ड था।
हाँ। बाकी बाकी दोनों टीज़र, भोला का भी टीज़र और शहजादा का भी टीज़र बहुत ही प्यारा था। दोनों कुछ बड़ी फ़िल्मों के रीमेक है, बट मैंने अला वैकुंठपुरमुलो तो देखी है, बट कायथी नहीं देखी है, देखना पड़ेगी। उसके अलावा रणवीर का रणबीर कपूर का एनिमल से एक जो लुक आया है वो देखकर भाई काफ़ी ज़्यादा होप्स दिलाता है। और लास्ट अपडेट ये, लास्ट अपडेट क्या है, लास्ट नोटिफिकेशन ये है, ये देना चाहेंगे कि कंटारा रिलीज़ हो चुकी है अमेज़ॉन प्राइम वीडियो पे आज ही के दिन। तो अगर देखना हो, भूल गए हो देखना थिएटर में, जैसे मैं हूँ, मैं भी भूल चुका हूँ थिएटर में देखना, तो आप जाके देख सकते हो। बाकी कुछ समय बाद हिंदी में भी आ जाएगी ओटीटी पे, किसी ना किसी ओटीटी पे आ जाएगी, या फिर अमेज़ॉन प्राइम वाले ही ले लेंगे उसका हिंदी सब्सक्रिप्शन, हिंदी का राइट्स। तो जब वो आ जाएगी तब देख लेंगे। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ आपसे ऐसे सब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। मिलता हूँ आपसे ऐसे सब नेक्स्ट वीडियो में।